हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Study Fusion पर। और आज लेकर आए हैं Engineering Drawing की नेक्स्ट क्लास, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं DrawingInstruments को। और लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था टी स्क्वायर, और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे PROTRACTOR एंड set - Square. तो वीडियो को स्टार्ट करेंगे, लेकिन स्टार्ट करने से पहले सभी व्यूअर्स से रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को subscribe कर लें और न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो now PROTRACTOR देखते हैं। PROTRACTOR कहाँ यूज़ किया जाता है? ये यूज़ किया जाता है टू मेज़र और to draw any line at any angle. जी हाँ, किसी भी एंगल पे कोई लाइन को मेज़र करना या फिर नई लाइन ड्रॉ करना, उसके लिए हम यूज़ करते हैं PROTRACTOR को। और इसके जो मटेरियल होते हैं वो सेल्यूलॉइड का बना हो सकता है, सीट मेटल का बना हो सकता है, या फिर किसी और प्लास्टिक का बना हो सकता है। और अगर इनके टाइप्स की बात करें तो मोस्ट कॉमनली यूज्ड है semi circular PROTRACTOR. Semi circular के अलावा सर्कुलर और रेक्टेंगुलर टाइप के PROTRACTOR भी मार्केट में अवेलेबल हैं। तो ये तीन टाइप PROTRACTOR के होते हैं। तो ये हो गई PROTRACTOR की बात। अब देखते हैं set - Square. सेट स्क्वायर्स क्या होता है? राइट एंगल ट्रायंगुलर पीसेस जो यूज किए जाते हैं ड्रॉ करने के लिए डिफरेंट एंगल्स। ये दो टाइप के होते हैं, एक होता है 45 डिग्री set - Square और दूसरा होता है 30 डिग्री 60 डिग्री set - Square. जो फर्स्ट होता है उसमें दो एंगल होंगे हमारे 45 डिग्री के और थर्ड होगा हमारा 90 डिग्री पे। और जो सेकंड टाइप का set - Square होगा उसमें एक एंगल होगा 30 डिग्री और एक होगा 60 डिग्री और थर्ड एंगल हमारा कॉमन होगा 90 डिग्री। और set - Square के अगर इंपॉर्टेंट यूज़ की अगर हम बात करें तो ये यूज़ होता है टी स्क्वायर के साथ वर्टिकल लाइंस खींचने के लिए, पैरेलल या समांतर रेखाएं खींचने के लिए। और सबसे important third point, set square की मदद से हम एंगल ड्रॉ कर सकते हैं 15 डिग्री के मल्टीपल में, जो हो सकता है 15 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, और इसी प्रकार 15 डिग्री के मल्टीपल में ये एंगल चलते रहेंगे। इसको समझने के लिए एक डायग्राम को हम देखेंगे। तो इस प्रकार सेट स्क्वायर्स के कॉम्बिनेशन से हम 15 डिग्री के एंगल्स में लाइंस ड्रॉ कर सकते हैं। तो 15 degree, 30 degree, 45, 60 degree, 75 degree and 90 degree, और इसी प्रकार ये आगे चलता रहेगा। तो set - Square में सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि ये 15 डिग्री के मल्टीपल में एंगल्स बना सकता है और यही क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो उम्मीद करता हूँ set - Square और PROTRACTOR के बारे में आपको जानकारी मिल चुकी है। तो इस वीडियो का यहीं पर एंड करेंगे। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, इसे शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को कर ले subscribe. Thank you and take care.